हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आज हम लोग फिर से ये फास्ट revision स्मार्ट वे में करने वाले हैं। तो जैसे ही हम क्वेश्चंस पढ़े आपको आंसर मन में सोच लेना और हमारे आंसर से मैच करना है। ये तरह ये जो कंसेप्ट है वो ग्रुपिंग में भी यही कंसेप्ट यूज होता है, जैसा जो लोग ग्रुपिंग करते होंगे उनको पता होगा। तो चलिए अभी हम लोग शुरू करते हैं। अभी हम लोग 200 लगभग रोज़ ये वीडियो लोग देख रहे हैं, तो चलिए उनको मैं thank you बोलता हूँ कि उनको यहाँ से कुछ एडवांटेज हो रहा है। हम उम्मीद करते हैं कि जल्द ही हम 300 भी वीडियो के टारगेट तक पहुँचेंगे, फिर 400 तक पहुँचेंगे। तो चलिए इसी तरह से आप देखते रहिए। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि अल्फा और बीटा कणों की खोज किसने की थी, आपको बताना है। तो आंसर है इसका बताइए रदरफोर्ड। कह रहा हंटर कमीशन का गठन के समय भारत का वायसराय कौन था? आंसर आप बताइए लॉर्ड रिपन। तो ग्रुपिंग में इसी तरह से चलता है कि एक क्वेश्चन पूछा जाता है और आंसर आप लोगों को बताना रहता है। तो हमारे पीछे आप आंसर अपने मन में बोल, बोला कीजिए। यूरोपीय महाद्वीप की सबसे बड़ी का नदी का क्या नाम है? आंसर है वोल्गा। कह रहा है दूध के खराब होने के कारण मतलब कौन सी बैक्टीरिया उसमें होती है, आपको बताना है। आंसर है लैक्टोबैसिलस। नेक्स्ट में आपको बताना है कि जालियांवाला हत्याकांड के विरोध में रविन्द्रनाथ ने कौन सी उपाधि लौटाई थी? आंसर है नाइटहुड। महात्मा गांधी जी ने बता कौन सी उपाधि लौटाई थी बताइए जालियांवाला हत्याकांड के विरोध में? केसरे हिंद की उपाधि। इसके बाद है बंगाल विभाजन के समय, ठीक है, मतलब उस समय बंगाल जब विभाजन हुआ था तो वहाँ पर कौन गवर्नर जनरल था? तो आंसर है लॉर्ड कर्जन। आप ऐसे याद रखिए कर्जन के समय में फर्जन हो गया था, मतलब दो पार्टों में फाड़ दिया गया था, ठीक है। और इसको रद्द कब किया गया था? ठीक है, तो लॉर्ड हार्डिंग के समय में इसको रद्द कर दिया गया था, ठीक है, लॉर्ड हार्डिंग के समय में इसको रद्द कर दिया गया था। नेक्स्ट वन बताना है कि काकोरी षड्यंत्र जो है कब हुआ था दोस्तों? आंसर आप बताइए। आंसर है 1925। विधवा पुनर्विवाह कानून जो है किसके मतलब दे किसके प्रयासों से बना था? तो आंसर है ईश्वर चंद्र विद्यासागर। कितने ईस्वी में पास हुआ था दोस्तों बताइए? 1800। आंसर है अठारह सौ छप्पन। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है विक्टोरिया जलप्रपात कहाँ पे है बताना है, किस नदी पे है आप बताइए। आंसर है जैम्बेजी नदी। भारत का मसाला उद्यान किस राज्य को कहा जाता है? राज्य का नाम आपको बताना है। आंसर है केरल। आगे आपको बताना है कुटीर ग्राम उद्योग का संबंध, कुटीर ग्राम उद्योग का संबंध जो है वो किस से है, मतलब किस किस क्षेत्र से है आपको बताना है। आंसर है विद्युत, ठीक है, किस क्षेत्र, अच्छा ग्रामीण क्षेत्रों से, मतलब ये जो विद्युत कार्यक्रम है वो ग्रामीण क्षेत्र में विद्युतीकरण के लिए किया गया था। पागल कुत्ते के काटने से क्या होता है, आपको कौन सा रोग होता है, ये आंसर बताना है दोस्तों। तो पागल कुत्ते के काटने से कौन सा रोग होता है बताइए, हाइड्रोफोबिया। आगे क्वेश्चंस कह रहा है अंकलेश्वर तेल क्षेत्र कहाँ पे है, आंसर आपको बताना है। आंसर है दोस्तों गुजरात। दक्कन मार्ग जो है कौन से, दक्षिणी अंडमान, लिटिल अंडमान, मध्य अंडमान, किस कौन से दो अंडमान के बीच है? तो लिटिल अंडमान।
और दक्षिणी अंडमान के बीच है दोस्तों। लिटिल अंडमान और दक्षिणी अंडमान के बीच है। विश्व का आधा अधिकांश भूकंप जो है किस महासागर में आता है? आंसर है प्रशांत महासागर। रजिया सुल्तान का विवाह किसके साथ हुआ था बताना है दोस्तों आपको। आंसर आप बताइए। आंसर है अल्तुनिया। किसके कौन से अंग्रेजी गवर्नर जनरल या किस वहाँ पे भारत में कौन सा था जिसके शासनकाल में ये राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी? लॉर्ड डफरिन। ऐसा आप याद रखिए, ये डफली बजाते रह गया था, इधर कांग्रेस की स्थापना हो गई थी। बिहार में अठारह सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था आपको बताना है दोस्तों। तो बिहार से कौन थे? वीर कुंवर सिंह, आपको पता होगा। पिट्स इंडिया एक्ट कितने ईस्वी में पारित हुआ था बताइए। पिट्स इंडिया एक्ट डेट आपको बताना है। आंसर है सत्रह सौ कितना चौरासी। रेटिना के बीच के वृत्ताकार भाग को क्या कहते हैं? तो उसको हम लोग बोलते हैं, बताइए कौन सी बिंदु बोलते हैं? पित्त बिंदु बोलते हैं। ठीक है, तो इसी तरह से ग्रुपिंग का कंसेप्ट आप देखिए और इसी तरह से आप क्वेश्चंस को आप रिविजन्स करते रहिए दोस्तों। चलिए हम आगे चलते हैं। दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल दक्षिण एशिया का कौन सा दोस्तों? थार। मीमांस दर्शन के संस्थापक कौन थे आपको बताना है, बताइए। जैमिनी। हिंडनबर्ग रेखा जो है किन दो देशों के बीच है? आपको आंसर बताना है। जर्मनी और पोलैंड, जर्मनी और पोलैंड। रेडियो संचार में एफएम का मतलब क्या होता है दोस्तों? तो एफएम का मतलब, एफ का मतलब होता है फ्रीक्वेंसी और एम का मतलब होता है मॉड्यूलेशन, ये आपको याद रखना। आगे अगर हम बात करें पृथ्वी को गोल बताने वाला प्रथम ये विद्वान का नाम क्या था? आंसर है पाइथागोरस। पाइथागोरस थ्योरम आप लोग पढ़े होंगे। ठीक है, नेक्स्ट वन है नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली जो प्रथम मुस्लिम महिला थी उसका नाम बताना है। आंसर है सिरनी, और बताइए आगे इबादी, सिरनी इबादी आपको याद रखना। आगे अगर हम क्वेश्चंस की बात करें तो कह रहा भारत का सबसे पुराना फुटबॉल क्लब कौन है दोस्तों? तो आंसर है मोहन बगान। कितने ईस्वी में इसकी स्थापना हुई थी? अठारह सौ बताइए नवासी। मैन रहीम रेखा किन दो देशों के बीच है आप बताइए। हम हिंट देते हैं रूस और कौन सा दोस्तों? रूस और फिनलैंड। ठीक है, फर्दर आगे है प्रीपेड कार्ड जारी करने वाला पहला वाणिज्यिक बैंक कौन सा था दोस्तों? आंसर आप बताइए। ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स, यानी कि जिसको ओबीसी बोलते हैं हम लोग। आगे आप बताइए कि पृथ्वीराज रासो को किसने लिखा था? आंसर है चंदरबरदाई। किस भाषा ने लिखी थी ये भी आपको याद रखना है। भाषा जो है वो ब्रज भाषा थी। अजंता के जो चित्र हैं वो किस स्टाइल में बने हुए हैं आपको बताना है। आंसर है टेम्परा स्टाइल, आपको याद रखना है। कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच अक्षांशों का अंतर कितना है? कितना डिग्री अक्षांश का अंतर है नीचे से ऊपर तक? तो फोर्टी सेवन एंड हाफ, तेईस एंड हाफ, तेईस एंड हाफ कितना होता है? तेईस तेईस छियालीस एक सत्ताईस सैंतालीस। टमाटर का रंग किसकी वजह से क्या होता है? लाल होता है दोस्तों। आंसर बताना आपको। आंसर है लाइकोपीन। आपको बताना है ईस्वी में कि क्रिकेट मैच का प्रथम प्रसारण टीवी पर सीधा लाइव कितने ईस्वी में हुआ था? तो उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में हुआ था दोस्तों। नेक्स्ट वन आपको बताना है कि मधुबाला, मधुबनी का जो है मधुबनी काल का संबंध किस चीज़ से है आपको बताना है। मधुबनी कला का संबंध बिहार से है। थोड़ा सा यहाँ पे पढ़ने में मिस्टेक हो गया, उसके लिए हम सॉरी चाहते हैं। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना कितने ईस्वी में करी गई थी आप बताइए? तो 1916 ईस्वी में करी गई थी। किसके द्वारा करी गई थी? पंडित मदन मोहन मालवीय जी के द्वारा करी गई थी, आपको याद रखना है दोस्तों। कला की गंधार शैली को, ठीक है, आपको बताना है कि कला की गंधार शैली को कि कौन सी संज्ञा दी गई है, तो आंसर है ग्रीक बौद्ध शैली। अकबर का राज्याभिषेक जो हुआ तेरह वर्ष चार महीना के आयु में हुआ था, तो कहाँ पे हुआ था, जगह का नाम क्या था? तो आंसर है कलानौर, जगह का नाम कलानौर था। प्रथम विश्व के देश से आप क्या समझते हैं दोस्तों, आपको बताना है। प्रथम विश्व के देश से आप क्या समझते हैं, तो इसका मतलब विकसित देशों से है। इसका मतलब किससे है? विकसित देशों से है दोस्तों, आपको याद रखना। आगे अगर हम बात करें तो कह रहा है राष्ट्रीय ध्वज का निर्माण किसके द्वारा किया गया था, डिजाइन का निर्माण, तो ये जो है पिंगले वेंकैया जी के द्वारा की गई थी। बक्सर के युद्ध के उपरांत इलाहाबाद की संधि हुई थी। चलिए हम आपको आंसर ही बता दिए, कितनी ईस्वी में हुई थी आप बताइए। तो ग्रुपिंग में ऐसे ही क्वेश्चंस पूछा जाता है। तो बक्सर का युद्ध जो हुआ था उसके उपरांत इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुई थी। हुमायूं के मकबरा का निर्माण किसने कराया था? हाजी बेगम ने कराया था। वास्तुकार का क्या नाम था दोस्तों? तो मीर मिर्जा गयास। आगे आपको बताना है कि विश्व की सबसे चौड़ी जल संधि कौन सी है? आंसर है डेविस जल संधि। विश्व का मानचित्र का सर्वप्रथम निर्माण किसने करा था? तो आंसर है अनेक्जिमेंडर, यूनान के ये थे। इलायची की खेती के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी का नाम बताना आपको। आंसर है लैटेराइट मिट्टी। नेक्स्ट वन क्वेश्चन है, शुक्र ग्रह का एक दिन पृथ्वी के कितने दिनों के बराबर होता है? आंसर है 117 दिन। पृथ्वी का औसत तापमान कितना होता है दोस्तों? आपको आंसर बताना है। पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड, एक पाँच। भारत की प्रथम प्रेस की स्थापना हाँ, कितने ईस्वी में करी गई थी? तो ये करी गई थी 1550 ईस्वी में पुर्तगालियों के द्वारा। अशोक स्तंभ को दिल्ली किसने लाया था आपको बताना है। कौन से तुगलक बादशाह ने लाया था? तो फिरोज शाह तुगलक आंसर आपको याद रखना है। आगे कह रहा है कि इलायची का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है, आप बताइए। आंसर है केरल। ठीक है, अवध के अंतिम नवाब कौन थे आपको आंसर बताना है, बताइए आंसर। आप सोच चुके होंगे आंसर, मन में सोचिए। बाजिद अली शाह। डोलड्रम बेल्ट किस क्षेत्र में आता है? तो विश्व क्षेत्र के निकट आता है। स्वतंत्र भारत का सार्वजनिक क्षेत्र का पहला निगम कौन सा था? आपको आंसर बताना है। तो, तो आंसर है डीवीसी, दामोदर घाटी निगम। कौन सा था दोस्तों? दामोदर घाटी निगम। माउंट एवरेस्ट का जो नाम पड़ा है किसके नाम पे पड़ा है? तो यहाँ के एक महान सर्वेक्षक थे जिनका नाम था जॉन एवरेस्ट, उसी के नाम पे पड़ा है दोस्तों। तो revision में आप नीचे कमेंट में जरूर लिखा कीजिए कि आपको कमेंट है ये कैसा लग रहा है सीरीज और इसमें क्या मॉडिफिकेशन किया। दोस्तों आगे आपको बताना है कि शारदा एक्ट किससे संबंधित है?
आंसर है बाल विवाह से। देश का पहला मोबाइल बैंकिंग की स्थापना किस, कौन से बैंक, कहाँ पे करी गई थी, किस राज्य में? आंसर है मध्य प्रदेश। प्रूडेंशियल कप किस खेल से संबंधित है? आंसर आप बताइए। आंसर है क्रिकेट। कोलंबिया विमान दुर्घटना कब हुआ था दोस्तों? चलिए 2003 में हुआ था। अगर डेट भी पूछे तो कौन सा? फरवरी और 1 फरवरी। ट्राई का फुल फॉर्म कौन सा दोस्तों क्या है? तो टेलीकॉम रेगुलेटरी, उसके बाद अथॉरिटी ऑफ इंडिया आपको याद रखना है। आगे आपसे पूछा जा रहा है एनपीए का फुल फॉर्म आपको बताना है। आंसर क्या होगा दोस्तों? Non performing asset. Isa Masih के माता का नाम क्या था? मेरी। और पिता का क्या नाम था दोस्तों बताइए? जोसफ। मगध की राजधानी कहाँ पे थी आपको बताना है। तो गिरिव्रज यानी कि राजगिरी में। अशोक का सबसे लंबा अभिलेख कैमा अभिलेख है? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा बताइए। आंसर है सातवां। चोल वंश के अंतिम राजा का नाम आपको बताना है। तो राज राज, राज राजेंद्र कितना? थ्री। अब आपको बताना है दोस्तों होसल वंश की राजधानी कहाँ थी? तो आंसर है दार समुद्रम। आधुनिक में इसको क्या बोलते हैं? होयल बीड बोलते हैं, होलीबेड। आगे कह रहा है कि स्वर्ण मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो गुरु अर्जुन देव। अमृतसर नगर की स्थापना किसने करी थी बताइए? तो गुरु रामदास ने करी थी। कितने ईस्वी में करी थी? 1500 बताइए, 77 में करी थी। रुपयों का अंतिम बार आंदोलन कितने ईस्वी में करा गया था? तो 1900 बताइए कितने में? इक्यानवे में। अगर डेट आपसे कोई पूछे तो 1 जुलाई। नेक्स्ट वन है आईआरडीपी का फुल फॉर्म क्या है? तो integrated I for R for rural, D for development, P for programme. एक और है यहाँ पे यूएनडीपी का फुल फॉर्म बताना है। तो आंसर है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। तो ये आपको याद रखना है छोटा छोटा क्वेश्चन। आगे अगर हम चले तो पूछ रहा है कि विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? आंसर बताना आपको, बताइए। राणा कुंभा। ये है कहाँ पे दोस्तों? तो चित्तौड़ में है। आपको बताना है कि आगरा शहर की स्थापना किसके द्वारा करी गई थी? आंसर है सिकंदर लोदी। कितने ईस्वी में दोस्तों? तो 1504। इसके बाद बहमन वंश का अंतिम शासक कौन था बताइए? तो कलीमुल्ला। कौन था दोस्तों? कलीमुल्ला। खानवा का युद्ध किस दोनों के बीच में था? पानी पिया, खाना खाया, घर गया। तो जैसे ही खाना खाया है तो खाना में साग आपको खाना है, तो राणा सांगा याद रखना। और दूसरा बाबर तो सबको पता ही है। तो खाना खाया मतलब आप साग में खाना खाएं, साग वाला खाना खाएं, तो राणा सांगा आपको याद रखना है। कितने ईस्वी में हुआ था? तो 1526 में पानी पिया, 27 में खाना खाया, 28 में घर गया, 29 में चांद देखा। नेक्स्ट वन है औरंगजेब के गुरु। आंसर आप बताइए। आंसर है Mir Mohammad Qasim. The last judgement के लेखक कौन से दोस्तों? तो माइकल एंजिला। संसार में सर्वप्रथम लिखित संविधान किस देश में है?
तो संयुक्त राज्य अमेरिका। कितने ईस्वी में लागू हुआ था दोस्तों? तो सत्रह सौ नवासी। इंग्लैंड में गारबकुर क्रांति कब हुई थी? आंसर आपको ईस्वी में बताना है। सोलह सौ बताइए, अट्ठासी में हुई थी दोस्तों। फासिज्म का उदय सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? इटली में, जिसके जन्मदाता कौन थे? तो जन्मदाता जो थे मुसोलिनी थे। कौन थे दोस्तों? मुसोलिनी। नेक्स्ट वन है इंग्लिश चैनल फ्रांस और कौन, फ्रांस और किसको जोड़ता है, मतलब किस देश से वो जुड़ा हुआ है बताइए। आंसर है यूनाइटेड किंगडम। महासागरीय जल का तापमान कितना डिग्री से कितना डिग्री के बीच होता है? तो पाँच डिग्री से तैंतीस डिग्री के बीच होता है। काली मिट्टी का निर्माण कैसे हुआ है दोस्तों? किस प्रकार के चट्टानों से हुआ है बताइए, आपके लिए क्वेश्चन है। आंसर बेसाल्ट चट्टानों से। नेक्स्ट वन है अकबर का मूल नाम क्या था? तो आंसर आप बताइए। आंसर है जलालुद्दीन। नेक्स्ट वन है आपके पास, कह रहा है पंचशील समझौता किन दो देशों के बीच हुआ है? आंसर है भारत और चीन। कितने ईस्वी में हुआ था? तो पहले हम आपको थोड़ा दिखा दिए, उन्नीस सौ चौवन में आपको बताना है। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट वन आपको बताना है कि आदि समाज के संस्थापक कौन थे दोस्तों? आदि समाज के संस्थापक का आपको नाम बताना है। तो आदि समाज के संस्थापक जो थे वो देवेंद्रनाथ टैगोर जी थे। कौन थे दोस्तों? देवेंद्रनाथ टैगोर जी थे। भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो केशव चंद्र सेन। कितने ईस्वी में हुई थी? अठारह सौ पैंसठ में। नेक्स्ट वन है इलाहाबाद की संधि किस युद्ध के बाद हुई थी? तो अभी हम कुछ देर पहले आपको बताए थे, बक्सर के युद्ध के बाद हुई थी। कितने ईस्वी में इलाहाबाद की संधि हुई थी दोस्तों? सत्रह सौ पैंसठ में हुई थी। आगे क्या है कि अकबर के माँ का नाम क्या था आपको बताना है। तो हमीदा बानू बेगम नाम था। राष्ट्रीय नारियल अनुसंधान केंद्र कहाँ है दोस्तों? तो काकागोड़ा केरल में है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट वन है भारी जल की खोज किसने करी थी? तो हेराल्ड क्यूटोन यूरे ने करी थी। शाहजहां के माता का नाम क्या था बस दोस्तों बताइए। तो आंसर है जगत गोसाई। क्या नाम था दोस्तों? जगत गुनाई गोसाई। इक्ता सेना का गठन किसने किया था? आंसर है इल्तुतमिश ने करा था। किसने करा था? इल्तुतमिश ने करा था। नेक्स्ट वन है हुमायूं के माता का नाम आपको बताना है। तो इसका नाम था महामा सुल्ताना। नेक्स्ट वन है दोस्तों गुरु नानक देव का जन्म कहाँ हुआ था? आंसर आप बताइए। आंसर है तलवंडी। नेक्स्ट वन है गुरु गोविंद सिंह की समाधि स्थल कहाँ पे आपको बताना है। आंसर है नांदेड़। यूनानी लेखक ने किसे अमित्रघात की संज्ञा दी थी? तो आंसर है बिंदुसार की। मुगलों सेना में जो व्यवस्था थी कर की वो किस पे आधारित थी? आंसर है मनसबदारी पे आधारित थी। किससे दोस्तों? मनसबदारी पे आधारित थी। नेक्स्ट वन कह रहा है किसके प्रयासों से ये सॉरी सती प्रथा पे बैन किसने लगाया था? तो आप याद रखिए लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने बैन कर दिया था। कितने ईस्वी में दोस्तों? तो अठारह सौ उनतीस ईस्वी में लॉर्ड विलियम बेंटिंक ने इस पे बैन कर दिया। नेक्स्ट वन है संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची किससे संबंधित है? नगर निगम या पंचायती राज? हम आपको हिंट दे दिए, आंसर बताइए। पंचायती राज। संविधान का संरक्षक किसे कहा जाता है दोस्तों? अनुच्छेद सॉरी उच्चतम न्यायालय को कहा जाता है। बत्तीस में रीड किया जाता है, वो हम बोलने वाले थे आपको।
राज्यसभा की पहली महासचिव कौन थी दोस्तों बताइए? तो आंसर है बी एस रमा देवी। सर्वाधिक भाषाएं कहाँ बोली जाती है, किस देश में? आंसर है भारत। तो इस तरह से आप revision सेट में आप हमेशा भाग लेते रहिए और आप अपने सक्सेस की ओर एक एक स्टेप आगे बढ़ाते रहिए। हम उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो को लोग 300 लोग देखे हो तो आप लास्ट तक देखें तो थोड़ा इसमें आप मदद कीजिए। तब तक के लिए दोस्तों thank you, welcome.